नमस्कार, मैं ARJUN TUKARAM LAD, TGT Hindi, Jawahar Navodaya Vidyalaya, Sarbhog, Barpeta, Assam. तो बच्चों, आज हम वाक्य से संबंधित एक विषय आपके सामने रख रहे हैं कि वाक्य के भेद कौन से हैं, कि रचना के आधार पर वाक्य के भेद या अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद। लेकिन कक्षा नौवीं के छात्रों के लिए नवीनतम पाठ्यक्रम 2020-21 के अनुसार आपको अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद ये नया विषय दिया गया है, तो उसके बारे में हम अधिक जानकारी लेते हैं। कक्षा नौवीं विषय हिंदी 2020-21 पाठ्यक्रम के अनुसार व्याकरण वाक्य के भेद अर्थ के आधार पर, ये आपका विषय है। अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद आपको देखने हैं। इस बार नया है, इससे पहले ये नहीं, नहीं था, लेकिन 2020-21 के पाठ्यक्रम के अनुसार इसको रखा गया है। तो वाक्य की परिभाषा सबसे महत्वपूर्ण है। वाक्य किसे कहते हैं, इससे पहले भी आपने वाक्य की परिभाषा देखी है, तभी भी देना उचित है। हमारे मन की बात दूसरों तक पहुंच-, पहुंचानी होती है या किसी से कहना होती है और या करनी होती है, तो हम वाक्य, हम वाक्य का सहारा लेते हैं। कोई हमारे मन की अभिव्यक्ति, हमारे मन के भाव, हमारे मन के विचार हमें अगर दूसरे किसी से कहने हैं तो हम वाक्य का सहारा लेते हैं। वाक्य सार्थक शब्द समूह से बनता है। वाक्य सार्थक शब्द समूह से बनता है। हर शब्द का अपना अलग अर्थ होता है। वाक्य में आए सभी शब्द या घटक परस्पर मिलकर एक संदेश या विचार प्रकट करते हैं और एक मैसेज देते हैं। तो इसी के आधार पर हमारे वाक्य की परिभाषा बन जाती है कि शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। देखिए, शब्दों का सार्थक समूह क्या कहलाता है? वाक्य कहलाता है। उसके बाद हमें देखना है कि अर्थ की दृष्टि से वाक्य के भेद कितने हैं। परीक्षा में आएँगे इस बार, कक्षा नौवीं के छात्रों के लिए ये नया विषय है। तो अर्थ की दृष्टि से वाक्य के भेद, मैंने यहाँ अर्थ की दृष्टि से वाक्य के भेद इसीलिए लिया कि आपके परीक्षा में ओनली अर्थ की दृष्टि से वाक्य के भेद ये विषय पूछा जाएगा। वैसे देखा गया तो वाक्य के भेद रचना के आधार पर वाक्य के भेद, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। दूसरा अगर देखना अर्थ की दृष्टि से वाक्य के भेद अगर देख लिया नहीं तो सबसे पहले विधानवाचक वाक्य, नकारात्मक निषेधवाचक वाक्य, इसको अंग्रेजी में निगेटिव, अ, सेंटेंस कहा जाता है, प्रश्नवाचक और विस्मयादि बोधक उद्गारवाचक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य, संदेहवाचक वाक्य, तो सभी वाक्य के विस्तार के साथ जानकारी लेना बहुत आवश्यक है। तो चलिए देखते हैं कि पहला ही विधानवाचक वाक्य, परिभाषा उदाहरण। परिभाषा उदाहरण देकर मैं आपको समझाऊंगा। जिन वाक्यों में कथन का प्रयोजन कुछ सूचना देना ही होता है, देखिए जिन वाक्यों में विधानवाचक, जिन वाक्यों में हमारे कहने का प्रयोजन केवल सूचना देना होता है, वह विधानवाचक वाक्य कहलाता है या उसे विधानवाचक वाक्य कहते हैं। मैं कल घर जाऊंगा, बस मैंने आपको बोल दिया कि मैं कल घर जा रहा हूं, मैं खाना खा रहा हूं, मैं जा रहा हूं, मैं आ रहा हूं। देखिए केवल मैंने एक संदेश देने हेतु ये वाक्य का उच्चारण किया है, खाना बन गया है, बस उनके कहने के लिए। वह कल खेल रहा था, कल त्योहार है, कथन का प्रयोजन ही केवल सूचना देना, कुछ कहना, कुछ बोलना, इसलिए किया जाता है। वहाँ विधानवाचक वाक्य होता है। बहुत ही आसान है, आप इसको आगे जाकर देख लेते हैं। नकारात्मक वाक्य, जिसको हम निगेटिव सेंटेंस कहते हैं, और वो निगेटिव सेंटेंस में जिन वाक्यों में कार्य का निषेध हो, जिन वाक्य में काम करना ही नहीं है, निषेध है, नकारात्मक वाक्य कहते हैं। उदाहरण हम देखते हैं कि मैं आज खेल नहीं रहा हूं, मत खेलो। मैं आज नहीं खेल रहा हूं, मत खेलो, क्योंकि ये मैं खेल नहीं रहा हूं, इससे उसकी नकारता या नकारात्मकता स्पष्ट होती है। मैं कल टीवी नहीं देखूंगा, अच्छी बात है, मम्मी पापा तो कहेंगे लॉकडाउन में कि अच्छी बात है, कम से कम एक दिन हमारे टीवी के लिए आराम मिल जाएगा, लेकिन इसमें नकारात्मकता है। छात्र गृह कार्य नहीं करते हैं, हमेशा बार बार इस नकारात्मकता वाले वाक्य पेरेंट्स के माध्यम से, अभिभावक के माध्यम से हमारे पास तक पहुंच जाते हैं कि सर बच्चे होमवर्क नहीं करते। कुछ पेरेंट्स इस प्रकार भी बोलते हैं कि सर बच्चे होमवर्क करते हैं लेकिन और अधिक करने की आवश्यकता है। इसको हम नकारात्मकता में न लेकर पॉजिटिव वे में हम उसको ले सकते हैं। ऐसे भी कहते हैं वह सभी वह सभी वह अभी तक सॉरी अभी तक नहीं लौटा, मतलब ये नहीं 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 में नकारात्मकता स्पष्ट होती है, इसलिए ये सारे सेंटेंस निगेटिव सेंटेंस या नकारात्मक या निषेधवाचक वाक्य भी कहलाए जाते हैं।
देखिए, प्रश्नवाचक वाक्य ये तो आपको आता ही है, जहां क्वेश्चन मार्क है वो प्रश्नार्थक, ये समझता है ना आपको। परीक्षा में आपको वाक्य पहचानना है, प्रश्नार्थक लिखा है ना। अब देखिए, जानबूझ के मैंने यहां छह ककार दिए हैं, जिन वाक्यों के द्वारा प्रश्न किया जाता है उन्हें प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। इस वाक्य के मूल में जिज्ञासा रहती है, मतलब जानने की इच्छा रहती है। प्रश्नवाचक वाक्य में क्या, किसके, कौन, कहाँ, कब, क्यों, कैसे आदि शब्द आते हैं। इसको छह ककार कहते हैं। हम कक्षा बारहवीं के बच्चों को जब पढ़ाते हैं तब उनके पाठ्यक्रम में छह ककार कौन से हैं, ऐसा दो मार्क के लिए प्रश्न बारहवीं कक्षा में पूछा जाता है। अगर आप हिंदी लेंगे तो आपको भी आप भी फायदा हो जाएगा, कक्षा नाइन्थ में ही पढ़ के जा रहे हैं। तो निश्चित ही छह ककार के ऊपर मैंने वाक्य बनाए। क्या हुआ, सपोज कोई घटना घटित होती है तो पहले हम पूछते क्या, कौन, कब, कहां, कैसे, क्यों, फिर किस लिए, कितने, ऐसे शब्द उच्चारण होते हैं। क्या हुआ, कौन आया है, कब आया है, कहां से आया है, कैसे आया है, क्यों आया है। हर एक वाक्य में क्या है, जिज्ञासा है। और सबसे महत्वपूर्ण जो चिन्ह है वो क्वेश्चन मार्क चिन्ह सबके अंत में है। अतः ये सारे वाक्य प्रश्नार्थक या प्रश्नवाचक वाक्य कहलाए जाते हैं। बहुत ही आसान है, परीक्षा में अगर ये आ गया तो आपको डेफिनेटली मार्क्स मिल जाएगा। विस्मयादिबोधक उद्गारवाचक वाक्य। देखिए, जिन वाक्यों में वक्ता अपने विचारों या भावों को व्यक्त करता है, जिन वाक्य में वक्ता अपने विचारों को, भावों को व्यक्त करता है या करने के लिए अचानक बोल उठता है। कभी-कभी आदमी अचानक बोलो, बाप रे कितना बड़ा सांप, अचानक सांप सामने दिखा, बाप रे कितना बड़ा सांप, क्या मैं पास हो गया, इस प्रकार का एक अचानक बोल उठता है तो तब विस्मय तैयार हो जाता है या तब एक उद्गार आ जाता है, उसके अंदर से भाव आ जाते हैं। तो ये विस्मयादिबोधक या उद्गारवाचक वाक्य कहलाए जाते हैं। आ कितना सुंदर उपवन है, अरे इससे पहले नहीं देखा था, नहीं है, आ हाँ चलो ठीक है। ओ कितना रमणीय दृश्य है, छी छी कितना गंदा है, है कि नहीं, हाय कितनी गर्मी है, देखिए मुझे पसीना आ रहा है, सही में गर्मी है, तो मैं, मैं भी बोल सकता हूँ हाय कितनी गर्मी है। तो इन वाक्यों से पता चलता है कि ये विस्मयादिबोधक या उद्गारवाचक वाक्य। और विशेष इनकी भी विशेषता क्या है, इनके चिन्ह, इनकी ये विशेषता है, इनके चिन्ह है। ये देखिए, ये उद्गारवाचक चिन्ह इनकी विशेषता है। कभी-कभी ये इधर यहाँ कोमा आ गए तो ये अंत में आते हैं, ये अंत में आ जाते हैं, आप ध्यान रखना, ये कभी अंत में आते हैं तो कभी यहाँ भी आ जाते हैं, उद्गार के साथ साथ आते हैं, तो इसको थोड़ा ध्यान रखिए। आज्ञावाचक वाक्य, विधिवाचक वाक्य, तो इस वाक्य के नाम से पता चल जाता है कि इस वाक्य में आज्ञा होती है। हाँ, मतलब आज्ञा की जाती है। ज्यादा से ज्यादा हम टीचर लोग इस वाक्य का ज्यादा प्रयोग करते हैं, ऐसा मुझे लगता है कि जिन वाक्यों में बोलने वाला सुनने वाले से ये अपेक्षा करता है कि वो तत्काल या आगामी काल में कुछ करे, अभी करे या बाद में करे, लेकिन करे हैं, पढ़ाई करो, आज्ञा, पानी दे दो, आज्ञा, आप बैठकर, अब बैठकर खाना खाओ, सॉरी, आप बैठकर खाना खाओ, कृपया मुझे एक ग्लास पानी दीजिए, आप विद्यालय चले जाइए। ज्यादा बकबक कर रहे हैं, पाप, पापा लोग को अपने बच्चे बोल देते हैं, पापा आप विद्यालय में चले जाइए ताकि हम टीवी देखें, कृपया मुझे एक ग्लास पानी दीजिए, आप विद्यालय चले जाइए। कठोर बनो परंतु दयालु रहो, मतलब कुछ तत्काल या बाद में कुछ अपेक्षा रखी जाती है, आप जा सकते हैं। ये सारे आज्ञा के उदाहरण हैं, इसलिए आज्ञावाचक या विधिवाचक वाक्य कहा जाता है। बच्चों ये छठा वाक्य है इच्छावाचक। इच्छा व्यक्त की जाती है इस वाक्यों में। जिन वाक्यों में इच्छा, कामना, शुभकामना, आशीर्वाद या सुझाव व्यक्त किए जाते हैं उन्हें इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। अब देखिए कैसे उदाहरण दे रहा हूं मैं। आपकी यात्रा मंगलमय हो। दे हम किसी को हैप्पी जर्नी बोलते हैं तो क्या है उसमें कामना है, इच्छा हम व्यक्त कर देते हैं कि आपकी यात्रा मंगलमय हो। आओ कुछ खा लें, इच्छा। प्रभु आपकी इच्छा पूरी करे, आशीर्वाद। तो इन वाक्यों में इच्छा है, कामना है, आशीर्वाद है, या कभी-कभी हम सुझाव देते हैं कि आ, मुझे लगता है कि तुम ऐसा कुछ करें, तो ये इच्छावाचक वाक्यों में आ जाता है। तो बहुत ही आसान वाक्य हैं इच्छावाचक वाले। उसके बाद सातवां संकेतवाचक वाक्य है, जो अर्थ के आधार पर वाक्य के हम भेद देख रहे हैं, उसमें सातवां जो भेद है वह संकेतवाचक वाक्य का है। जैसे जिन वाक्यों में संकेत या अपेक्षा प्रकट होती है उन्हें संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। संकेत है, साथ ही साथ अपेक्षा है, प्रकट होती है। यदि तुम परिश्रम करो तो, संकेत दिया यदि, यदि तुम परिश्रम करो तो आवश्यक कक्षा में प्रथम आ सकते हैं। देखिए अपेक्षा भी है प्रथम आने की, लेकिन कब? संकेत दिया है कि यदि परिश्रम करेंगे तब। अगर वह खेलता है तो मैं अवश्य खेलूंगा, मतलब उसके ऊपर है, वह संकेत देता है कि वो खेलता है तो मैं खेलूंगा, संकेत भी है, अपेक्षा ही है। वर्षा हो तो खेती हो, अगर बारिश होगी तो, अ, खेती होगी, नौकरी मिले तो घर का खर्च चले, मतलब ये सारे संकेतवाचक वाक्य के कोटि में आ जाते हैं। तो अंतिम वाक्य है संदेहवाचक, अ, वाक्य। जिन वाक्यों में संदेह या शंका व्यक्त हो उन्हें संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। अब देखिए बहुत ही, अ, कम शब्दों में मैं आपको कहते जा रहा हूं कि वाक्य के भेद। शायद कल गाड़ी चलेगी, कंफर्म नहीं है, संदेह है, डाउट है मन में, गाड़ी चलेगी क्या नहीं चलेगी कोई पता नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लॉकडाउन में फंसे हुए लोग हैं, वो, वो हर दिन इस प्रकार के वाक्य मुझे बोलते रहते हैं। तो मैंने यहाँ वाक्य दिया कि शायद कल गाड़ी चलेगी, उनको पता नहीं है लेकिन चलेगी, ऐसा उनका कहना है, संदेह है, डाउट है मन में। तो उनका आज पटना पहुंचना कठिन है, क्योंकि बार-बार, अ, जगह-जगह पर रोका जा रहा है, पूछा जा रहा है, तो हो सकता है लेट हो जाएंगे, लेकिन कंफर्म नहीं है। मित्र प्रतीक्षा कर रहा होगा, देखिए एक संदेह कि मेरी, लेकिन करेगा या नहीं करेगा लोग, हाँ दोस्त तो आपकी प्रतीक्षा जरूर कर रहा होगा। आप भी सोच रहे होंगे कि सर जल्दी करो ना, ये क्लास समाप्त करो, क्योंकि हमारे दोस्त प्रतीक्षा कर रहे हैं। तो मैं जल्दी ये पाठ समाप्त करने जा रहा हूं बच्चों, क्योंकि हमारे वो, जो अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद हैं, उसके, अ, अंत का जो वाक्य का भेद है वह संदेहवाचक वाक्य है। अभी कुछ ही एक स्लाइड में ही आपका वो संदेह भी दूर हो जाएगा और ये हम सारे, अ, भेद समाप्त करने पर चले जा रहे हैं। तो अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद कौन से है, फिर से मैं एक बार दोहराता हूं, और वो है, एक है विधानवाचक वाक्य, नकारात्मक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य, विस्मयादि बोधक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य और संदेहवाचक वाक्य। बच्चों बहुत ज़रूरी है ये वाक्य के भेद याद रखो। और कभी-कभी एक ही वाक्य को आप आठ प्रकार के वाक्य में चलाकर भी दे सकते हैं।
एक ही वाक्य है, आठ प्रकार के वाक्य बना कर सकते हैं। विविध प्रकार के वाक्य ले लो, उनको अलग-अलग वाक्य परिवर्तन करो, क्योंकि परीक्षा में प्रश्न किस प्रकार का पूछा जा सकता है तो वाक्य परिवर्तन कीजिए। कभी-कभी प्रश्नवाचक वाक्य है, विस्मयादि बोधक में आप उसको कन्वर्ट करने के लिए बोल दिया जा सकता है। आज्ञावाचक को इच्छावाचक, इच्छावाचक को संकेतवाचक में सं, या संदेहवाचक को संकेत में, या संदेहवाचक को नकारात्मक में, या विधानवाचक को प्रश्नवाचक में, ऐसा आपका क्या है परिवर्तन करने के लिए परीक्षा में कहा जा सकता है, इसीलिए आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद सौदाहरण स्पष्ट कीजिए। ऐसा प्रश्न नहीं आएगा, लेकिन आप लिखेंगे तो आपको इसमें परिभाषा याद हो जाएगी। वाक्य के भेद कितने हैं, वो अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद आठ है, ये पता चलेगा, इसलिए इस प्रश्नों को मैंने दिया है। लेकिन आपको वाक्य परिवर्तन करने के लिए कहा जा सकता है, तो प्रश्नवाचक वाक्य है तो विधान में या नकारात्मक में या संकेत में या संदेह में आपको परिवर्तन करना होगा। तो बच्चों, यहाँ मैं आपको बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ और आपका आभार व्यक्त करना चाहता हूँ कि आपने ये पाठ अच्छी तरह से सुना और सुनकर आप निश्चित ही इस पाठ के बारे में अधिक जानकारी हासिल करेंगे और वाक्य परिवर्तन कैसे करना है ये सीखेंगे। इसी के साथ-साथ मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ। धन्यवाद।